Hello everyone, welcome back to my channel Education Adda9. Breathing and exchange of gases का पार्ट थ्री है और यहाँ पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं exchange of gases. Exchange of gases में यहाँ पर बेसिकली जो Exchange of Gases का external respiration और internal respiration ये डिस्कशन होगा यहाँ पर। तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं, आइए देखते हैं। एयर में गैसेस का एक मिक्सचर होता है, वो कंटेन किए रहती हैं आपकी oxygen, nitrogen, carbon dioxide, water vapour and small quantities of like a helium, argon and neon. ठीक है, तो सारे जो एनिमल्स हैं तो वो रिक्वायर करते हैं अ मीडियम फॉर respiration. तो वो जो है वो Gaseous exchange होगा आपका external एनवायरनमेंट और ब्लड के बीच थ्रू रेस्पिरेटरी ऑर्गन। तो यहाँ पर एक्सचेंज किसका होगा? एक्सचेंज होगा आपका ऑक्सीजन का और CO2 का। किसके बीच? एल्वियोलाई के बीच, एल्वियोलाई ऑफ लंग्स, क्योंकि एल्वियोलाई आपका फंक्शनल यूनिट होते हैं लंग्स के। तो एल्वियोलाई और पल्मोनरी कैपिलरीज, पल्मोनरी कैपिलरीज जिसमें ब्लड आपका फ्लो होगा, is called external respiration. Alveoli जो हैं प्राइमरी साइट होते हैं, सबसे जो पहली साइट वही होते हैं कि जहाँ पर गैसेस का एक्सचेंज स्टार्ट होता है। तो gaseous exchange in this site, तो यहाँ पर क्या-क्या ज़रूरी है होने के लिए Gaseous exchange? एक तो सिंपल डिफ्यूज़न होगा, जो कंडीशन फेवरेबल होंगी कि सिंपल डिफ्यूज़न होगा मेनली, और ये डिफ्यूज़न है बेस्ड है किस पर? प्रेशर पर, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट पर। यानी कि जो प्रेशर है, यहाँ पर प्रेशर आप पढ़ेंगे, पार्शियल प्रेशर की बात होगी, तो प्रेशर में अगर डिफरेंस होगा तो diffusion high concentration to low concentration जाएगा। And solubility of gases, gases की सॉल्युबिलिटी पर डिपेंड करेगा कि डिफ्यूज़न में कौन सी गैस फास्टर होगी और कौन सी कंपैरिजन देन उससे लोअर होगी। And solubility of CO2, तो यहाँ पर वही बात है कि सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस में CO2 की जो सॉल्युबिलिटी होती है वो ऑक्सीजन से 20 टू 25 टाइम हायर होगी। ठीक है, तो यहाँ पर CO2 का जो बोलते हैं कि डिफ्यूज़न है वो through the diffusion membrane per unit difference in partial pressure is much higher compared to that of oxygen. तो पार्शियल प्रेशर की बात करते हैं तो पार्शियल प्रेशर है क्या? तो प्रेशर, वो प्रेशर जो कि एक्सर्टेड होता है by an individual gas in a mixture of gases is termed partial pressure. यानी कि जो गैसेस का जो मिक्सचर है उसमें किसी एक गैस का जो खुद का उसका प्रेशर जो लगेगा, जो एग्जर्ट होगा, उसको हम क्या बोलेंगे? Partial pressure. So we can say that the pressure exerted by an individual gas in a mixture of gases is termed partial pressure. और इसको डिनोट करते हैं P से, तो बोल सकते हैं PO2 and PCO2। यहाँ पर कुछ पार्शियल प्रेशर दिए गए हैं रेस्पिरेटरी गैसेस में, और यहाँ पर इसकी जो यूनिट है वो एम एम एच जी होता है। तो देखते हैं रेस्पिरेटरी गैसेस आपकी ऑक्सीजन और CO2 एटमॉस्फेरिक एयर में जो इनका पार्शियल प्रेशर होगा वो 159 एंड CO2 का 0.3 एंड एल्वियोलाई में इसका 104 और CO2 का 40 होगा और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में 40 ऑक्सीजन का CO2 का 45, ब्लड ऑक्सीजनेटेड में 95, 40 एंड टिश्यू में 40 टू 45। तो कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि ये 159 एक स्टैंडर्ड प्रेशर होता है, 760 एक स्टैंडर्ड प्रेशर होता है 760 और आपका जैसे ऑक्सीजन को 21 होता है अपॉन 100, तो जो वैल्यू आएगा वो 159 इस तरह से आएगा। तो इसी तरह यहाँ पर इसको याद करने का तरीका ये है कि एल्वियोलाई में ऑक्सीजन ज़्यादा है, यानी 40, देखिए यहाँ पर 40 अल्टरनेशन में आया है, एल्वियोलाई में डाउन देन जिगजैग के उसमें 40, देखिए ब्लड ऑक्सीजनेटेड। तो आप कुछ इस तरह से भी याद कर सकते हैं।
कि डॉट यानी डाउन में आपका फोर्टी है, यानी डाउन डाउन जाके डाउन में डाउन जाकर एल्विली से एल्विली से फोर्टी, देन डी से डॉट से D, D is a deoxygenated, तो डीऑक्सीजनेटेड में क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगा और ऑक्सीजन कम होगा, तो ऑक्सीजन कितना होगा आपका फोर्टी, इसी तरह ऑक्सीजनेटेड में आपका फोर्टी, फिर टिश्यू में आपका फोर्टी। तो इस तरह से आपको एक याद करने का तरीका है। आगे देखते हैं, जैसे ये स्ट्रक्चर है आपका एल्विलाई का। एल्विलाई जो आपके लंग्स में एक एयर सैक स्ट्रक्चर होते हैं उनको ही एल्विलाई बोलते हैं, और यहाँ पर ही मेनली डिफ्यूज़न की ये प्राइमरी साइट है। तो देख सकते हैं स्ट्रक्चरली बीच में इसके एल्वियोलर कैविटी है जहाँ पर एयर ने एंटर किया। एयर ने एंटर किया तो यहाँ पर ऑक्सीजन भी है और सी ओ टू भी है। तो जैसा कि आपको बताया एल्वियोलाई में उस टाइम जो है एक सौ चार होगा ऑक्सीजन और सी ओ टू होगा फोर्टी, ठीक है। यहाँ पर कुछ मेम्ब्रेन है जो वर्क कर रही हैं। एक आपकी जो है जो एल्वियोलाई में एक सिंगल लेयर और वन सेल थिक लेयर है वो स्क्वैमस एपिथेलियल है एल्वियोलाई एल्वियोलर वॉल, एंड बीच में इसके फ्यूज्ड बेसमेंट सब्सटेंसेस है जो कि आपकी एल्वियोलाई और ब्लड कैपिलरी के बीच में पाई जाएगी, लाई करेगी। देन ब्लड कैपिलरी की एंडोथीलियल सेल होगी, ठीक है। और इस ब्लड कैपिलरी में ही देखिए ब्लड एक तरफ से ऑक्सीजनेटेड जाएगा और दूसरा ये देखिए यहाँ से डीऑक्सीजनेटेड एंटर करेगा और यहाँ से जो दूसरा ऑक्सीजनेटेड होकर जाएगा एक सिस्टमिक आर्टरीज और वेन्स में होते हुए। तो आगे देखते हैं, और जैसा कि आपको बताया कि रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन जो होंगी आपकी एल्वुलर एपिथेलियल होगी, फ्यूज बेसमेंट मेम्ब्रेन होगी और कैपिलरी और द कैपिलरी एंडोथेलियल होगी। आप यहाँ पर जो एपिथेलियल बेसमेंट मेम्ब्रेन और कैपिलरी बेसमेंट मेम्ब्रेन, तो यहाँ पर एक वर्ड लिख सकते हैं एक साथ, ये कह सकते हैं कि फ्यूज्ड बेसमेंट मेम्ब्रेन है, यहाँ पर जो अलग अलग बताया गया है। देन अब देखते हैं यहाँ तक जो था वो आपका external respiration में होगा, जो गैसेस का एक्सचेंज होगा वो external respiration है। दूसरा है exchange of gases between the blood and tissue. तो देखिए ये एक कलेक्टिव डायग्राम है जिसमें आपका external और internal respiration दोनों को शो किया गया है। जैसे यहाँ तक का जो पार्ट है वो आपका external respiration है, जबकि यहाँ से जो आपका टिश्यूज तक है वो आपका यहाँ से यहाँ से जो आपका respiration है ये ये आपका क्या है, ब्लड जब कैपिलरी से टिश्यू तक जो आपका एक्सचेंज हो रहा है गैसेस का वो आपका internal respiration होगा, क्योंकि internal respiration में जो टिश्यूज़ के अंदर जो सेल्स हैं वहाँ पर सेलुलर respiration होगा। During this time the glucose is oxidized, so CO2 is formed and uh, during uh, ATP formation. So, so this CO2 is uh, carry in a systemic vein, or we can say that the carrying deoxygenated blood blood. तो यहाँ पर देखते हैं कि जैसे ही हमने इंस्पायर्ड की एयर को, तो वहाँ पर एल्वियोलर एयर कैविटी में आएगी, यानी एल्वियोलर कैविटी में जो एयर आई वहाँ पर अब उसका पार्शियल प्रेशर, ऑक्सीजन का जो पार्शियल प्रेशर है वो 104 एम एम एच जी है, जबकि सी ओ टू का जो पार्शियल प्रेशर है वो 40 एम एम एच जी है। ठीक है, ये एल्वियोलस की कंडीशन हो गई। और जो आपका जो पल्मोनरी वेन है, ठीक है, पल्मोनरी वेन में यहाँ पर ऑक्सीजन का जो पार्शियल प्रेशर है वो कम है, हम्म, और सी ओ टू का यहाँ यहाँ पर जो आपका ऑक्सीजन का जो पार्शियल प्रेशर है वो कम है, यानी 104 है तो यहाँ पर मान लो 95 हो रहा है। ठीक है, तो जो डिफ्यूज़न है वो ज़्यादा से कम की तरफ होगा। तो अब यहाँ पर ऑक्सीजन का डिफ्यूज़न होगा, ऑक्सीजन का डिफ्यूज़न होगा तो ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड टिश्यूज़ तक जाएगा। अब यहाँ पर टिश्यूज़ तक जाएगा तो ऑक्सीजन को ये क्या है, टिश्यूज़ तक पहुंचाएगा for regular activity of cells और फंक्शनल एक्टिविटीज़ के लिए। उसके बाद जो सेलुलर respiration में जो सी ओ टू बना वो सी ओ टू देखिए ये ब्लू कलर में दिख रहा है, ये सी ओ टू यहाँ पर इन कैपिलरीज के द्वारा ले जाया जा रहा है, सिस्टमिक वेन्स के द्वारा ले जाया जा रहा है। ये सिस्टमिक आर्टरी के थ्रू आया था और यहाँ पर ये सिस्टमिक वेन के थ्रू होते हुए हार्ट में जाएगा, फिर हार्ट से ये पल्मोनरी आर्टरीज में जाएगा। तो यहाँ पर जो प्रेशर है, तो CO2 का जो प्रेशर है यहाँ पर 45 है, ठीक है, और ऑक्सीजन का कितना है, 40 है। तो CO2 का जो 45 है, जबकि एल्वियोलस में कितना है, पार्शियल प्रेशर CO2 का 40 है, यानी कम है, और टिश्यू में ज़्यादा है, तो ज़्यादा से कम की तरफ वो जा रहा है। तो यहाँ पर जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो कंटेन किया है CO2 को, और इस तरह एक्सपायर होगी। तो रिस्पायरेशन में एल्वियोलस से जो ऑक्सीजन का जो डिफ्यूज़न होगा, तो उसका जो टारगेट है कि वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को टिश्यूज़ तक ले जाए, जबकि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो CO2 कंटेन किए है वो टिश्यू टू एल्वियोलस तक ले जाए और एक्सपायर होगी। ठीक है, आई थिंक यहाँ तक आपको समझ में आया होगा कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट समझ में आया है। और इसी तरह हमारे आगे आने वाले वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। Thank you.